आज जो कहानी मैं लेके आया हूँ वो काफ़ी पुरानी एंड काफ़ी डरावनी है, बिकॉज़ इस कहानी में एक परिवार के चार सदस्य एक रात में गायब हो जाते हैं एंड ऐसा भी कहा जाता है कि उनमें से तीन लोगों की मौत हो चुकी है। तो कहानी है 1989 की, महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव चंद्रपुर की। चंद्रपुर जो गांव था, इस गांव के बारे में बहुत सारी अफवाहें थी। ऐसा माना जाता था कि इस गांव पर चुड़ैल का वास है, इस गांव में बहुत सारी भूतिया घटना हुई है एंड रात में गांव वालों को बहुत सारी अजीब अजीब सी आवाज़ें आती है। अब जो चंद्रपुर गांव था वो जंगल के अंदर था एंड गांव से होते हुए एक नदी बहती थी। गांव बहुत सुंदर था एंड उससे बहती हुई जो नदी थी उसे क्रॉस करने के लिए उस वक्त पर कोई ब्रिज नहीं था, तो गांव वाले जो थे वो नाव के सहारे नदी को क्रॉस किया करते थे एंड इसी से वो लोग अपना पेट भी भरते थे। नदी के इस साइड आधा गांव था, नदी के उस साइड आधा गांव था, बट उस साइड में एक बहुत बड़ा वाड़ा था। अब जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को मैं बता दूं कि वाड़ा एक बहुत बड़ा पुश्तैनी घर होता है। जो लोग महाराष्ट्र से होंगे वो लोग समझ जाएंगे। तो वो जो वाड़ा था, लोग कहते थे कि उससे बहुत सारी आवाज़ें आती है, लड़की के चिल्लाने की, रोने की। एंड जो उस वाड़ा का ओनर था यानी कि शर्मा परिवार, वो सौ सालों से शहर चले गए थे। वो लोग वहीं पे सेटल हो चुके थे। उन लोगों के बहुत सारा पैसा था, प्रॉपर्टी थी एंड हर गांव में और हर शहर में उनकी एक ना एक प्रॉपर्टी ज़रूर थी। अब जो शर्मा परिवार का करंट बेटा था यानी कि कैलाश, उसकी बीवी हेमा, उसके दो बच्चे दीपू एंड रिया। कैलाश जो था वो अपनी शहरी लाइफ से बहुत ऊब चुका था, अपने ऐशो आराम से वो बहुत ऊब चुका था एंड शहर की लाइफ से वो तंग आ चुका था। सो वो डिसाइड करता है कि क्यों ना जो अपने गांव में इन लोगों का वाड़ा है वहाँ पे रहने जाए। अब जब कैलाश ने ये डिसीजन लिया एंड वो गांव में अपना वाड़ा देखने गया, तब गांव वालों ने उससे पूछा कि भाई तुम यहाँ क्यों आए हो? तब कैलाश उन्हें बताता है कि मेरा पुश्तैनी वाड़ा इस गांव में है एंड मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना यहाँ रहने आ जाऊँ। तब गांव वाले उसे बताते हैं कि बेटा तुम यहाँ मत ही आओ तो अच्छा है, बिकॉज़ इस गांव के बारे में बहुत सारी अफवाहें हैं एंड जिस वाड़ा में तुम रहने की बात कर रहे हो वहाँ से रात में बहुत सारी आवाज़ें आती है एंड ऐसा कहा जाता है कि वो एक भूतिया वाड़ा है। बट जो कैलाश था वो इन सभी बातों को इग्नोर करता है बिकॉज़ उसका वो पुश्तैनी घर था, तो वो वहाँ पे मूव कर जाता है। अब वो शहर की ज़िंदगी छोड़कर गांव की ज़िंदगी जीने के लिए आता है।
कैलाश, उसकी बीवी हेमा, उसका बेटा दीपू एंड उसकी बेटी रिया, ये चारों लोग अब गांव आ जाते हैं अपने वाड़ा में रहने। अब ये लोग जो उनका वाड़ा था वो काफ़ी पुराना था, तो उसकी मरम्मत करते हैं एंड वहाँ पे रहने के लिए आ जाते हैं। अब जो गांव वाले होते हैं वो बातें करने लगते हैं कि ये लोग वहाँ कैसे रह सकते हैं, वहाँ तो बहुत सारी आवाज़ें आती है रात में एंड ऐसा भी कहा जाता है कि वहाँ भूत रहते हैं। बट जो कैलाश था वो शहर में रहने वाला लड़का था, तो इस वजह से वो इन सभी चीज़ों को इग्नोर करता है। अब कैलाश की फैमिली को उस वाड़ा में रह के कम से कम दो से तीन महीने हो चुके होंगे and throughout this two three months इन लोगों को कोई चीज़ महसूस नहीं होती एंड इन लोगों के साथ कुछ चीज़ होती भी नहीं है। अब एक रात जब ये लोग खाना खाने के बाद सोने के लिए जाते हैं, तब जो कैलाश के बच्चे हैं यानी कि दीपू एंड रिया, ये अपने कमरे में जाकर सो जाते हैं एंड जो कैलाश एंड उसकी बेबी हेमा है वो अपने रूम में बातें कर रहे होते हैं। अब उस वक्त पे गांव में तो इलेक्ट्रिसिटी थी नहीं, तो रात में वो सभी लोग लालटेन या फिर दिया जला के घर में रोशनी करते थे। अब इन लोगों ने उस वाड़े की बहुत अच्छे से मरम्मत की थी, बट तब भी कुछ चीज़ें थी जो यहाँ वहाँ पे पड़ी हुई होती थी एंड because वो वाड़ा था तो वाड़ा बहुत बड़ा होता है। अब जब ये लोग अपने रूम में बैठ के बातें कर रहे होते हैं तब इनके दरवाजे पे दस्तक आती है, ठक ठक। अब जो कैलाश होता है वो पूरे दिन से थका हुआ होता है, तो वो जाने को मना कर देता है कि मैं दरवाज़ा नहीं खोलूँगा। तो वो अपनी बीवी हेमा को बोलता है कि जाओ दरवाजे पे कौन है देख के आओ। अब हेमा जो है वो अपने हाथ में दिया लेकर दरवाजे की तरफ जाने लगती है। अब ये लोग जो थे वो अपने ऊपर वाले माले में रह रहे थे एंड हेमा फिर नीचे आती है एंड जब वो हॉल से होते हुए दरवाज़ा खोलने के लिए जाती है तब हॉल में जो सोफ़ा होता है ना उसे उसका पैर लग जाता है एंड उसके पैर को एक कट लग जाता है, जिसकी वजह से खून की दो चार बूंद फर्श पे गिर जाती है। अब अंधेरा होने के कारण हेमा इस पर ध्यान नहीं देती एंड दरवाज़ा खोलने जाती है। अब जब वो दरवाज़ा खोलती है तब सामने कोई नहीं होता है। हेमा को लगता है कि ये एक तरह से वहम होगा इन लोगों का या फिर हवा की वजह से ऐसा हुआ होगा। तब हेमा फिर से दरवाज़ा लगा देती है एंड जब हेमा वापस आने के लिए पलटती है तब उसे अपना खून दिखता है, यानी कि जो दो तीन बूंद खून उसकी फर्श पे गिरी थी ना, वो उसके खून को देखती है। हेमा को एक काली सी छाया आते हुए दिखती है। हेमा अपनी जगह पर एकदम स्थिर खड़ी हुई होती है। अब जब वो काला साया आता है वो एकदम ऐसा इनविजिबल था, बट वो हेमा को दिख रहा था। अब जो वो काला साया होता है वो हेमा के उस खून को चाट लेता है, जिसे देखकर हेमा दंग रह जाती है। उसके पूरे बॉडी पे कांटे आ जाते हैं एंड वो खून चाटने के बाद वो काला साया अचानक से हवा में गायब हो जाता है। हेमा वहीं पे शॉक होकर खड़ी हुई होती है एंड वो सोचने लगती है कि मैंने अभी क्या देखा, बिकॉज उसके सामने जो खून था उसका पड़ा हुआ वो अब वहाँ नहीं है, तो आखिर हुआ क्या। बट तभी हेमा का पति यानी कैलाश उसे आवाज़ देता है। तब हेमा अपने सेंस में आती है एंड दौड़कर अपने पति के पास जाती है। हेमा कैलाश को सारी चीज़ें बताती है, बट कैलाश इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देता, बल्कि इग्नोर कर देता है एंड हेमा को बताता है कि तुम पूरे दिन से थक चुकी होगी, अब सो जाओ। अब जो कैलाश होता है वो तो सो जाता है, लेकिन हेमा के साथ जो हुआ उसके बारे में सोचते हुए हेमा को नींद नहीं लगती। बट कुछ देर बाद हेमा भी सो जाती। अब थोड़ी देर बाद फिर से दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ आती है एंड इस बार दोनों की आंखें खुलती है, कैलाश की भी एंड हेमा की भी। बट इस बार कैलाश डिसाइड करता है कि वो जाके चेक करेगा कि दरवाजे पे कौन है। हेमा अपने रूम में ही होती है एंड कैलाश उठकर जाता है एंड वो दरवाज़ा खोल के देखता है, बट सामने कोई नहीं होता। सो इन लोगों को लगता है कि कोई इन लोगों के साथ मजाक कर रहा है या फिर ये सिर्फ इन लोगों का फिर से वहम होगा। कैलाश फिर से दरवाज़ा लगाकर अपने रूम में आ जाता है एंड हेमा को बताता है कि कोई नहीं था, शायद बिल्ली होगी या फिर कोई और जानवर होगा। तो ये लोग फिर से सो जाते हैं। अब तीसरी बार दरवाज़ा फिर से खटखटाने की आवाज़ आती है एंड इस बार सिर्फ हेमा की आँख खुलती है। हेमा कैलाश को उठाने का ट्राई करती है बट कैलाश उठता नहीं है। तो हेमा अपने हाथ में दिया लेकर देखने जाती है कि आखिर दरवाज़ा कौन खटखटा रहा है। जब हेमा दरवाजे से देखती है तो उसे कोई दिखाई नहीं देता। अब हेमा दरवाज़ा खोलने की हिम्मत नहीं करती है बिकॉज बहुत रात हो चुकी थी एंड इस वक्त उनके दरवाजे पे कौन होगा ये कह नहीं सकते। तो इस वजह से हेमा फिर से अपने रूम में जाती है कैलाश को उठाने के लिए। बट जब हेमा रूम में जाती है तब कैलाश उसके रूम में नहीं होता है। हेमा पूरे घर में उसे आवाज़ लगाकर ढूंढने लगती है एंड वो अपने बच्चों को भी चेक करने जाती है तो उसके बच्चे आराम से सो रहे होते हैं। हेमा जो है वो पूरा वाड़ा छान मारती है बट उसे कहीं भी कैलाश नहीं मिलता। बट जब वो बाथरूम से होकर जा रही होती है तब बाथरूम का दरवाज़ा अचानक से खुलता है। हेमा बाथरूम की तरफ देखती है तब जो एक लोहे की बकेट होती है उसके बाजू में एक छोटा सा बच्चा बैठा हुआ होता है जो कि आधा भीगा हुआ होता है एंड उसकी आंखें पूरी तरह से लाल होती है। हेमा एंड उस बच्चे की नज़र एक होती है। हेमा उसे देखते ही रह जाती है। उन दोनों का आई कांटेक्ट बहुत देर तक चलता है। जो बच्चा था वो एक तरह से भूतिया फिगर था, बट जो हेमा थी वो उसे देखती ही रहती है, देखती ही रहती है। बट पीछे से उसका बेटा यानी कि दीपू उसे पुकारता है, मम्मी आप कहाँ हो? तब हेमा की नज़र अपने बच्चे पर जाती है, बट जब वो फिर से बाथरूम की तरफ देखती है तब वो बच्चा गायब होता है। एंड अब जब हेमा अपने बेटे दीपू के पास जाने लगती है तब तब अचानक से ही दीपू को कोई अदृश्य शक्ति पकड़ लेती है एंड खींचने लगती है। दीपू के जो पैर थे वो पूरी तरह से हवा में थे एंड उसे कोई खींच रहा था। हेमा ये देखकर बहुत डर जाती है एंड वो अपने बच्चे को पकड़ने के लिए दौड़ने लगती है, बट जो दीपू होता है उसकी गर्दन एक एंकल में फंस जाती है। अब बिकॉज ये लोग इस वाड़े में मूव किए थे, इन लोगों ने बहुत सारी रिनोवेशंस की थी एंड उसमें से एक एंकल पड़ा हुआ होता है। अब जब वो शक्ति दीपू को खींच रही होती है तब दीपू का सर उस एंकल में फंस जाता है एंड वो शक्ति फिर भी उसे खींच रही होती है। अब वो दीपू के साथ उस एंकल को भी खींचने लग जाती है, बट वो शक्ति इतनी ज़ोर से दीपू को खींचती है कि दीपू का धड़ उसके सर से अलग हो जाता है। फर्श पे पूरी तरह खून ही खून। एंड हेमा ये दृश्य देखकर पूरी तरह से डर जाती है। वो फूट फूट के बहुत ज़ोर से रोने लगती है बिकॉज उसके सामने उसके बेटे का सर अलग होता है एंड धड़ अलग होता है। हेमा बहुत बुरी तरह से रोने लगती है। वो वहीं पे बैठकर उसके बेटे को देखते हुए कम से कम एक से डेढ़ घंटा रोती है। एंड जब वो अपने सेंस में आती है कि उसके साथ उसका पति एंड उसकी बेटी भी थी, तब वो रोते रोते अपनी बेटी को देखने जाती है उसके रूम में। बट जब वो उसके रूम में जाती है तब उसकी बेटी भी उसे नहीं मिलती है। अब वो अपने पति को पूरे वाड़ा में ढूंढने लग जाती है एंड उसे उसका पति कहीं पे भी नहीं मिलता। अब हेमा बाहर मदद मांगने जाती है, बट जैसे ही हेमा दरवाज़ा खोलती है उसकी आंखों के सामने एक काला साया खड़ा होता है जो कि हेमा के आर पार हो जाता है, जिसकी वजह से हेमा बहुत ज़ोर से चिल्लाती है एंड वहीं पर बेहोश हो जाती है। कुछ दिनों तक गांव वालों को शर्मा परिवार नहीं दिखता है। तब गांव वाले उस वाड़ा को एक विजिट देते हैं एंड तब उन्हें दिखता है कि वो वाड़ा पूरी तरह से खाली है। दीपू की जो लाश थी, उसका जो खून था वो भी वहाँ से गायब था। अब गांव वालों को लगता है कि ये सब लोग अचानक से गायब हो चुके हैं, मतलब कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, या तो इन लोगों की मौत हो चुकी है या फिर कुछ तो भी भूतिया चीज़ यहाँ पे घटी है।
अब छः से आठ महीने बाद गांव में से एक आदमी शहर जाता है एंड तब उसे एक अनाथ आश्रम में हेमा दिखती है। हाँ, हेमा जिंदा थी। तो वो गांव वाला हेमा से मिलने जाता है उस अनाथ आश्रम में। एंड हेमा जो थी उसने एक तरह से अपना मानसिक संतुलन खो दिया था, एक तरह से वो मेंटल हो चुकी थी। बट ये सारी कहानी जो मैं अभी आप लोगों को बता रहा हूँ, यही कहानी हेमा ने उन गाँव वालों को बताई थी। एंड बिकॉज उसका मानसिक संतुलन हिल चुका था तो लोगों ने उसे पागल कहना शुरू कर दिया। बट उस रात उस हवेली में जो भी हुआ वो सिर्फ और सिर्फ हेमा ने ही देखा था, क्योंकि उस पूरे शर्मा फैमिली से सिर्फ हेमा ही एक अकेली लौती जिंदा औरत थी एंड ये दास्तां उसी की ज़बानी थी। तो अगर ये कहानी आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना एंड ऐसे ही horror वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।